डर लग रहा है ना, कहीं जीतने से पहले हार ना जाओ। शुरू तो सफ़र कर दो, पर घबरा ना जाओ। डर लग रहा है ना कि बंदिशें कहीं रोक ना लें, आज़ादी पाकर भी कहीं अपने अंदर झोंक ना दें। मेहनत तो खूब कर रहे हो, पर जीत उतनी मिली नहीं। कहीं ये तो नहीं सोच रहे ना कि ये सफ़र तुम्हारा नहीं, क्योंकि सफ़र पर चल, मंजिल भी एक दिन आएगी। रास्ते की हार ही तुझे जीत के पास ले जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में। और मुझे लगता है मेरी ही तरह इस टाइम पे हम सभी EMRS एस्पिरेंट्स को इस मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत है। बहुत ज़रूरत है ये सोचने की कि हमने गलतियाँ कहाँ की। बहुत ज़रूरत है ये सोचने की कि कौन से हमारे वीक पॉइंट्स रह गए थे। और बहुत ज़रूरत है ये सोचने की कि क्या ऐसी कमी रह गई कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। और बहुत ज़रूरत है ये सोचने की कि अब आगे हम क्या करें। ये चीज़ें हमें सोचनी ही पड़ेंगी इस टाइम पे। डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है। अपने सिर्फ वीक पॉइंट्स को देखना है, सिलेबस देखना है कि आगे क्या तैयारी करें, किसकी तैयारी करें, कैसे तैयारी करें और उस तैयारी में जुट जाना है। क्योंकि जो नाकामयाबी है उन्हीं के पथ पर चलते चलते धीरे धीरे हमें कामयाबी हासिल ज़रूर होगी। क्योंकि हमें भी पता है कि अगर हम किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं फेलियर होने के चांसेस भी होते हैं और फेलियर से ही इंसान कुछ ना कुछ ज़रूर सीखता है। ऐसा कभी नहीं होता है कि हम उससे कुछ ना सीखें। अगर आप फेलियर से कुछ नहीं सीखे हैं दैट मीन्स आपका जो पाथ है वो राइट नहीं है। फेलियर से जब आप कुछ सीखेंगे तभी आपका राइट पाथ होगा और धीरे धीरे उस राइट पाथ पे चलते चलते कभी ना कभी आप अपना टारगेट जो है, वो जो गोल है आपका, वो अचीव कर लेंगे। तो जैसा कि मेरे साथ हुआ, ऐसे बहुत सारे EMRS एस्पिरेंट्स के साथ हुआ होगा, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ होगा। बहुत हज़ारों लाखों बच्चे ऐसे होंगे जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको बहुत बहुत बधाइयाँ, उनका सिलेक्शन हो गया है, उनकी मेहनत सफल हुई है। लेकिन अगर हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ है तो मायूस, मैं ये नहीं कह रही हूँ आप दुखी ना हो, दुखी होंगे। जब हम मेहनत करते हैं तो दुख तो होगा ही होगा, लेकिन आप उस दुख को और ज़्यादा अपनी मेहनत में बदलिए, उस दुख को बिल्कुल अपने ऊपर हावी ना होने दें। ये ना सोचें कि अब हम नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाना कुछ होता ही नहीं है। कुछ भी चीज़ ऐसी है ही नहीं जो इम्पॉसिबल हो। अगर हम यहाँ तक पहुँचे हैं, हमने तैयारी की है, हमने पेपर दिया है, हम कुछ मार्क्स से रह रहे हैं, तो हम आगे भी अचीव कर लेंगे अपना टारगेट।
बस ज़रूरत है सिर्फ वो सोच की जो हमें अपनी बदलनी है। हमें सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव लोगों के साथ रहना है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि अपने दुख को आप व्यक्त मत कीजिए, अपने दुख को ज़रूर और ज़रूर बताइए उस इंसान के साथ जिसके साथ आपका मन करे कि आप उससे अपना दुख बांटना चाहते हैं। तो अपना ये जो दुख है, चाहे वो आपका हस्बैंड हो, फ्रेंड हो, माँ हो, उससे ज़रूर बांटें। वो आपको एक सही सलाह देगा, आपको मोटिवेट करेगा। चाहे तो मेरे साथ बांटें। आप कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ कि आपके कितने मार्क्स थे या आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, क्या प्रॉब्लम्स आई हैं। मैं तो यही चाहती हूँ कि हम सब मिलकर, जिनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ है, वो सब मिलकर इस 2024 में एक टारगेट रख दें कि हमें इस साल जॉब लेनी ही लेनी है और हम सब मिलकर कोशिश करेंगे तो ज़रूर होगा। और जिनका सिलेक्शन हुआ है वो प्लीज़ हम सबको गाइड करें, क्योंकि यहाँ पे कई लोग ये भी बोलेंगे कि देखो पढ़ रही थी, इसका सिलेक्शन नहीं हुआ। आपको भी बोल रहे होंगे, मुझे भी बोलेंगे, लोगों का काम ही बोलना है। लेकिन हमें पता है ना हम कैसे पढ़े, क्या पढ़े, कितना पढ़े, तो उसकी जिम्मेदारी हमारी है। तो बस हमें किसी और की सुनना ही नहीं है। नेगेटिव पीपल से जितना भी हो सके दूर रहिए, उनके पास रहिए जो आपको सपोर्ट करते हैं, जो आपको मोटिवेट करते हैं, जो कुछ भी हो जाए हमेशा आपके साथ खड़े हैं, जैसे कि होती है हमारी माँ। हमेशा अपनी माँ से जुड़ के ज़रूर रहें। जब भी कोई भी गड़बड़ होगी या कुछ भी आप डिमोटिवेटेड फील करेंगे, लो फील करेंगे कभी भी, तो एक माँ ज़रूर होती है जो आपको सहारा देती है। माँ से बढ़कर इस दुनिया में कोई होता ही नहीं है। तो माँ को जब भी आप अपने दिल की बात बताएंगे ना, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि वो आपको डिमोटिवेट करे। वो आपको बोलेगी बच्चा हो जाएगा, करो हो जाएगा। जैसे बचपन में हमारी माँ हमें प्यार से उठाती थी, हमेशा उठाती थी कि पढ़ो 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 करती रहती थी, खुद नहीं सोती थी, क्योंकि ये सोचती थी कि अगर मैं सो जाऊंगी तो फिर पता चला ये पढ़े ना, ये ये सो जाए। तो सुबह उठाती थी पाँच बजे चार बजे कि एग्ज़ाम टाइम में बेटा पढ़ो, उसकी वजह से मम्मी खुद नहीं सोती थी। तो मतलब इतना स्ट्रगल कोई नहीं कर सकता हमारे साथ। तो अपनी माँ के पास हमेशा रहें, उनसे कांटेक्ट में हमेशा रहें। तो मुझे भी दुख हुआ है, मैंने भी अपनी मम्मी से शेयर किया, अपने हस्बैंड से शेयर किया। उसके बाद मैंने ये सोच लिया कि जो भी है मुझे अपनी तैयारी तो आगे कंटिन्यू रखनी है, मैं एक भी दिन वेस्ट नहीं कर सकती हूँ। और सारे काम निपटाने के बाद सारा घर आपने देखा कितना फैल जाता है बच्चों के साथ। सुबह मैं सारी साफ़ सफाई करती हूँ, फिर बच्चे वैसा ही कर देते हैं। आ, मैंने आपको दिखाया भी वीडियो में। और उसके बाद फिर दिन में, आज मेरे हस्बैंड का ऑफ था, आ, तो फिर मैं दिन में लेकर बैठ गई अपनी किताबें। मैंने हस्बैंड के साथ बच्चों को पार्क में भेज दिया था, वो वहाँ पे अब डेढ़ दो घंटा रहेंगे। तो मैंने अपना मॉक टेस्ट उठा लिया। मैंने सोचा कि पार्ट ए को मैं एक घंटे में मॉक टेस्ट टाइमर लगा के मैंने किया। हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं, TGT का टू हंड्रेड का पेपर है। तो मैं यही सोच के चल रही हूँ कि पार्ट ए को मैं एक घंटा दूंगी और पार्ट बी को भी मैं एक घंटा दूंगी और तो एग्ज़ाम में भी मुझे ऐसा ही करना है, इसलिए मैं अभी से प्रैक्टिस कर रही हूँ कि एक घंटे में मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम कितने क्वेश्चन कर पा रही हूँ और कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो इसलिए मैंने पार्ट ए का मॉक टेस्ट दिया ये, और उसके बाद मैं चेक कर रही थी कि मेरे कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने क्वेश्चन सही नहीं हैं। ये <clears throat> मैंने बुक का नाम भी आप बच्चों को बता दिया है। मैं हर जो भी बच्चे वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं कि मैम इस बुक का नाम बताओ, उस बुक का नाम बताओ, तो प्लीज़ मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप अदर वीडियोस चेक कर लीजिए, कर लिए कीजिए, क्योंकि मैंने सब कुछ बता रखा है और मैं थंबनेल में पहले ही लिख देती हूँ कि मैंने इस बुक में, मतलब इस वीडियो में किस चीज़ के बारे में बताया हुआ है और इंग्लिश वोकैब के बुक के बारे में बताया हुआ है या फिर मैंने मैथ्स की बुक के बारे में बताया हुआ है, क्योंकि सबको रिप्लाई करना कई बार पॉसिबल नहीं होता। जिनके अर्जेंट क्वेश्चंस होते हैं, जिनका जवाब मैंने आज तक नहीं दिया है, मैं उनके रिप्लाई कर देती हूँ, क्योंकि मुझे भी अपनी तैयारी करनी है, तो वो भी मैं कर रही हूँ। तो मैंने मॉक टेस्ट दिया, इसमें मेरे 58 करेक्ट क्वेश्चंस थे और रॉन्ग मेरे 16 हुए थे, तो मैंने नेगेटिव मार्क्स करके मेरे 100 में से 54 बन रहे थे। फिर शाम को मैं चाय लेके बैठ गई थी, मेरे हस्बैंड मेरे बच्चों को लेके आ गए थे, तो मैंने उनको सुला दिया, दिन में सो जाते हैं। और तीन बजकर चालीस मिनट से फिर मैं चाय वाय लेकर अपनी बैठी शाम के टाइम, और क्योंकि चाय तो सबकी फेवरेट होती है और इस ठंड में तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा मन करता है चाय पीने का। और आप में से किस किस की चाय फेवरेट है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और फिर मैं उसके बाद अपनी वोकैब याद करने लग गई, क्योंकि अब मैंने रूटीन बना दिया है कि वोकैब के बाद मैं एक प्रैक्टिस सेशन ज़रूर दूंगी कि कितने मार्क्स आ रहे हैं मेरे। तो ऐसे धीरे धीरे करके अपना रूटीन मैं चेंज कर रही हूँ। फिर मैंने वोकैब अच्छे से याद की, ट्वेंटी वोकैब, और मेरी लगभग 140 वोकैब हो गई हैं। इस बुक में 300 प्लस वोकैब हैं और भी हैं, मतलब जो सेक्शन मैं कर रही हूँ उसमें three hundred plus, sorry six hundred plus हैं। तो मैं धीरे धीरे करके सोच रही हूँ कि मैं इनको कंप्लीट करूँगी और उसके बाद प्रैक्टिस सेट्स करती रहूँगी, तो मेरा काफ़ी अच्छा वोकैब हो जाएगा। और वोकैब करने के बाद मैंने प्रैक्टिस सेट भी वोकैब का दिया था टेन में से, आप आगे देखेंगे कि मेरे कितने मार्क्स आए। तो बस मैं ये चाहती हूँ कि जिन भी बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है वो अपने आप को बिल्कुल तैयार कर लीजिए। 2024 में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आने वाली हैं, झारखंड की आएगी अभी, बिहार की अभी फिर से आएगी बीपीएससी की, और उसी के साथ dsssb की है, और मे भी हो सके तो क्या पता दोबारा EMRS की वैकेंसी इस साल के एंड में देखने को मिले आपको। तो आपने एक बार पेपर दे भी दिया है तो आपको अंदाज़ा भी लग गया किस टाइप का पेपर होगा, कैसा होगा, क्या होगा। तो बस अब किसी भी चीज़ के एक्सक्यूज़ मत छोड़िए कि हमें टाइम नहीं मिल रहा है, हमें ये नहीं मिल रहा है, वो नहीं मिल रहा है। अब आप मतलब ये लगा लीजिए कि अगर आपको कैसे भी करके फोर आवर्स तो मिनिमम है, उतने तो निकालने ही निकालने हैं, और हो सके तो सिक्स प्लस आवर्स की आप स्टडी टाइम टेबल अपना बना लीजिए कि मुझे छः से ज़्यादा घंटे पढ़ने हैं। अगर आप लगातार छः महीने या एक साल छः से ज़्यादा घंटे रोज़ पढ़ेंगे ना, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप कोई गवर्नमेंट जॉब ना निकाल पाएँ।
और मैं मानती हूँ हाउस वाइफ को टाइम कम मिलता है, मुझे भी छः घंटे नहीं मिल पाते हैं, क्योंकि सिर्फ हाउस वाइफ होती तो बात अलग थी, दो बच्चों की माँ भी हूँ तो दोनों को भी देखना पड़ता है, उनको खिलाना पिलाना नहलाना, पढ़ाई करानी है, पाँच साल की जो मेरी लड़की है उसको, तो ये सब करने में मेरे को पता ही नहीं चलता कब दिन निकल जाता है। तो लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि फोर आवर्स के आसपास मैं निकाल सकूँ, जैसे भी थ्री आवर्स तो मैं निकालती ही हूँ रोज़, और मैं कोशिश करती हूँ कि कभी ज़्यादा भी निकालूँ। जैसे मेरे आज हस्बैंड की ऑफ़ था तो फिर मैंने आज मॉक टेस्ट भी दिया। मैंने इंग्लिश का याद करने के बाद इंग्लिश का एक प्रैक्टिस सेट टेन मार्क्स का था वो भी लगाया, और उसके बाद मैंने बाकी चीज़ें भी करी। तो मैं जितना हो सके कोशिश करती हूँ कि जिस दिन उनका ऑफ़ होता है तो उस दिन मेरे को ज़्यादा टाइम मिले और मैं ज़्यादा प्रैक्टिस करूँ। और आपसे भी बस यही उम्मीद करूँगी कि जैसे भी हो सके कोशिश करते रहिए। बोलते हैं ना, जहाँ चाह है वहाँ राह है, तो अगर आप चाहेंगे तो राह हमेशा मिल जाएगी, लेकिन अगर आप चाहेंगे ही नहीं किसी चीज़ को तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता। मतलब मेनली सबसे पहले ये होता है कि आपको अपने माइंड को सेट करना है कि मुझे करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, इस 2024 में मुझे जॉब लेनी ही लेनी है, चाहे कोई कुछ भी कहे, आपको किसी की नहीं सुननी है, आपको सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव पीपल से दूर रहना है, उनकी बातें सुननी ही नहीं है। क्योंकि अगर उनकी बात सुन के होगा क्या, हम अपने आप को और डिमोटिवेट फील करेंगे और हाउस वाइफ ही हाउस वाइफ ही रह जाएंगे और जहाँ है वहीं रह जाएंगे, कोई प्रोग्रेस नहीं होगी। आपको भी पता है कि पढ़ाई कभी भी वेस्ट जाती ही नहीं है, तो पढ़ाई जितने भी हो सके आप बस करें करें और करें। और फिर शाम के टाइम मैं अपना खाना वाना बनाने लग गई थी और आज मैंने मिक्स वेज बनाई है। सर्दियों के टाइम पे मुझे बहुत अच्छा लगता है खाना खाने में, क्योंकि भूख भी खूब लगती है और साथ ही में आ, क्या होता है ना कि मतलब इतनी सारी वेजिटेबल्स होती है तो बनाने में खाने में बहुत मज़ा आता है। और मुझे खाना बनाने का शौक़ भी है, मतलब पढ़ाई के अलावा मेरे को दूसरा ये जो शौक़ है वो खाना बनाने का बहुत शौक़ है मुझे, तो आ, इसलिए फिर मैंने मिक्स वेज बनाई थी। और मैं सर्दियों में बहुत ज़्यादा हरी सब्जियां बनाती रहती हूँ कि जिससे मतलब हरी सब्जियों का सीज़न सर्दियाँ ही होती हैं तो उसमें हमें पूरा न्यूट्रिशन मिले अच्छे से। और उसके बाद शाम का मैंने पूरा काम वाम निपटा लिया था और उसके बाद मैं फिर से पढ़ाई करने के लिए बैठ गई थी, क्योंकि मैं तभी पढ़ पाती हूँ जब मेरे बच्चे सो रहे होते हैं। दिन में सोते हैं, अगर एक कभी एक घंटा सोते हैं कभी दो घंटा सोते हैं, तो उसी अकॉर्डिंग मेरी पढ़ाई होती है। दिन में कभी एक घंटा कभी दो घंटा। और रात के टाइम मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम कोशिश करती हूँ कि दस से साढ़े दस तक मैं उन्हें सुला दूँ। और क्योंकि वो लेट ही सोते हैं, क्योंकि वही खाते पीते उनको तैयार व्यार सब कुछ करते वरते सुलाते सुलाते मेरे को दस साढ़े दस बज जाते हैं। फिर मैं एक बजे तक पढ़ती हूँ, तो लगभग रात में मेरे को दो घंटे तो मिनिमम, दो से तीन घंटे मैं रात में निकालती हूँ, एक घंटा दिन में निकालती हूँ। तो मतलब मेरे को कभी तीन घंटे कभी चार घंटे ये स्टडी मैं कर पाती हूँ दिन भर में।
और कभी कभी तो रात में भी स्टडी ऐसी होती है कि मतलब कि उस बीच में जो मेरी दो से ढाई घंटे, तीन घंटे की स्टडी होती है टेन टू वन में, उसमें भी मेरा जो बेटा है वो छोटा है, एक साल का है, वो कई बार उठ जाता है, दो से तीन बार उठ जाता है, फिर उसको फिर से सुलाओ। तो मतलब वो तीन, कहने के लिए तीन घंटे होते हैं मेरे पास, लेकिन उसमें से मैं मैं दो घंटे ही पढ़ पाती हूँ, एक घंटा तो मेरा सुलाने में ही चले जाता है उसको। तो ऐसा हर माँ के साथ होता है। तो बस मैं यही चाहती हूँ कि चाहे कुछ भी हो, सिचुएशन कैसी भी हो, हमें अपनी स्टडीज़ को नहीं छोड़ना है। और आज वेजिटेबल्स भी ले आए थे ये, हफ़्ते में एक ही दिन लाते हैं, हाट लगता है तो उस दिन मेरा काम और बढ़ जाता है। रात के दस बज रहे हैं और मैं सब्जियाँ धो रही हूँ। सारा काम निपटाने के बाद मैं अब सब्जियाँ धो रही थी। आ, मैंने सारे आ, जो भी किचन के बर्तन वर्तन कर लिए थे, खाना वाना खिला दिया था बच्चों को। उसके बाद वो सो नहीं रहे थे तो मैंने सोचा कि ये सब्जियाँ ला रखी हैं तो उनको धो ही देती हूँ। और दस बजे मैं सब्जियाँ धो रही हूँ तो आज मेरे को और लेट हो जाएगा। पढ़ाई मैंने ग्यारह बजे से शुरू करी थी आज और ये पौने बारह हो रहे हैं, मैं पढ़ ही रही थी। तो मैं लगभग साढ़े बारह एक बजे तक पढ़ूँगी, क्योंकि थक भी जाती हूँ, क्योंकि मैं दिन में भी नहीं सोती हूँ। सिर्फ रात रात में एक बजे से मैं सुबह कभी छः कभी साढ़े छः सात बजे तक सोती हूँ। तो वही है कि जो मेरे को पाँच से छः घंटे मिलते हैं वही मिलते हैं, क्योंकि अगर उसके अलावा मैं टाइम निकालूँगी सोने के लिए तो फिर मैं पढ़ूँगी कब। तो ये है हमारी स्ट्रगल है, हर हाउसवाइफ की स्ट्रगल है, मेरी अकेले की नहीं है। अगर कुछ करना है, अगर एक साल भी जैसे तैसे हम मेहनत कर लेंगे तो आगे जो हमें मिलेगा वो इतना अच्छा होगा कि ज़िंदगी भर फिर आराम से सोते रहिए, कुछ भी करते रहिए। तो वही है कि अगर कुछ पाना है तो अपनी नींद को तो खोना ही पड़ेगा ना, कुछ खोना ही पड़ता है। तो इसलिए हमें अपनी नींद को सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना ही पड़ेगा। और बस मैं ये चाहती हूँ कि जितने भी <clears throat> लोग जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो बिल्कुल भी सैड ना हों और मेरे साथ स्टडी करना शुरू करें। और मेरा मकसद कोई ये दिखाना नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा पढ़ रही हूँ या ऐसा वैसा, बस ये है कि मैं चाहती हूँ कि लोग भी मोटिवेट हों। और मैं कोई मोटिवेटर तो नहीं हूँ, बस मैं ये चाहती हूँ कि मैं लोगों से सजेशन ले सकूँ, लोग मुझसे सजेशन ले सकें और हम सब मिलके एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करें और सब मिलके अच्छे से पढ़ सकें। कोई भी डिस्करेज ना हो, कोई भी ये ना सोचें कि मुझसे नहीं होगा। भाई फेलियर तो हर चीज़ की कहानी है, है ना। अगर मैंने कोई एग्ज़ाम दिया है तो फेलियर से डरना नहीं है बिल्कुल भी। ख़राब फील होता है, मुझे भी फील हुआ था, फिर भी मैंने ये सोचा कि मुझे अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। अब जो हो गया सो हो गया, अब एग्ज़ाम नहीं निकला तो नहीं निकला, अब उसमें तो मैं कुछ नहीं कर सकती ना, बस मैं ये कर सकती हूँ कि मैं आगे की तैयारी करूँ। इसलिए मैं अपना बैठ गई दोबारा से पढ़ाई करने के लिए। मैंने सोचा जो हो गया सो हो गया, एक आध घंटे मेरा टाइम वेस्ट हुआ क्योंकि मन अजीब सा हो रखा था, मन नहीं कर रहा था पढ़ाई करने का, बट फिर भी मैंने सोचा अब जो हो गया सो हो गया, बस अब कमर कस लो और आगे की तैयारी करो। प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, जिससे हमारे जैसे जो स्ट्रगल कर रहे हैं लोग, चाहे वो लड़का हो लड़की हो हाउसवाइफ हो, वो इस वीडियो को देखें और हम सब मिलकर कोशिश करें।